तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? और मेरे भाई खुद इस बात की कंफर्मेशन finally oneplus ने कर दी है कि 14 तारीख को OnePlus 7 series officially announce होने वाला है। और इसके ऊपर से भी जो अच्छी बात हम सब के लिए है वो ये है कि ये फोन सेम डेट को इंडिया के अंदर भी लॉन्च होने वाला है। लेकिन दोस्त फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर हम सब बातें करने वाले हैं उन सारी चीजों के बारे में जो कि आपको जाननी जरूरी है OnePlus 7 और शायद OnePlus 7 Pro के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं फिर बिना कोई बकवास के जल्दी से इस वीडियो को। मैं हूं ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको अगेन एक बार फिर से बता देना चाहता हूं, अभी रिसेंटली में ही अभी कुछ टाइम पहले की ही बात है, oneplus की सीईओ ने finally OnePlus 7 series के ऑफिशियल लॉन्च डेट को कंफर्म कर दिया है। तो अब finally phones के बारे में बातें करने से पहले फिलहाल के लिए आप लोग जल्दी से मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ये बताओ कि आप लोग इस फोन के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हो, क्योंकि अब तो दोस्तों इस फोन को ऑफिशियली लॉन्च होने में ज्यादा टाइम बचा भी नहीं है। खैर वैसे कमेंट जरूर कर देना, लेकिन सबसे पहले यहाँ पे मैं काफी सारे लोगों का डाउट क्लियर कर देना चाहता हूँ। तो जिन लोगों को अभी भी इस बात को लेकर कंफ्यूजन है, आपको बता दूं बेसिकली दो फोन्स लॉन्च किए जाने हैं, जिसमें से सबसे पहला तो होने वाला है नॉर्मल OnePlus 7 जो कि बेसिकली OnePlus 6T ही होने वाला है विथ इंप्रूव्ड प्रोसेसर और कुछ नई चीजें। लेकिन भाई साहब यहाँ पे मेन कहानी तो OnePlus 7 Pro के साथ होने वाली है, जहाँ पे आपको फुल बेजललेस स्क्रीन मिल जाएगी, साथ ही साथ पॉपअप सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है। और लीक्स के हिसाब से यहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज की स्क्रीन देखने को मिलने वाली है। वैसे इस डिस्प्ले के बारे में थोड़ी देर बाद बातें करते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए दोस्तों आप लोग इस बात को ऑलमोस्ट 100% कंफर्म मान सकते हो कि oneplus के यहाँ पे बेसिकली दो वेरिएंट्स होने वाले हैं। सबसे पहले अब आ जाते हैं नॉर्मल OnePlus 7 पे। तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पे आपको ये फोन काफी कुछ OnePlus 6T जैसा देखने को मिलने वाला है। मतलब इस फोन के साथ आपको सेम वाटर ड्रॉपलेट वाली नॉच देखने को मिल जाएगी, again dual rear camera setup देखने को मिल जाएगा। और जैसे कि आप लोग इस रेंडर को देख पा रहे हो जो कि ऑलमोस्ट OnePlus 6T जैसा ही नजर आ रहा है। लेकिन देखो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि OnePlus 7 और OnePlus 6T में कोई फर्क नहीं होने वाला। नो डाउट OnePlus 7 के साथ आपको काफी ज्यादा चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। और सबसे बड़ी बात, इस फोन के साथ आपको Qualcomm Snapdragon 855 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। देखो मेरे भाई, मुझे नहीं लगता अगर आपके पास ऑलरेडी OnePlus 6T है तो आप लोग इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होगे, लेकिन ऑफकोर्स अगर आपके पास OnePlus 6 है या फिर 5T है तो नो डाउट मेरे भाई आप लोग इस फोन के ऊपर अपग्रेड कर सकते हो। खैर फिलहाल के लिए बातें कर लेते हैं फुली फ्लैश्ड OnePlus 7 के बारे में। तो सबसे पहले तो इस फोन का नाम होने वाला है OnePlus 7 Pro, और ऐसा भी हो सकता है ये इंडिया में सबसे पहला oneplus phone होने वाला है जो कि 5G के साथ लॉन्च होने वाला है। अब देखो 5G वाली बात किसी और वीडियो में करेंगे, फिलहाल के लिए बातें कर लेते हैं इस फोन के बारे में। तो अगेन काफी सारी चीजें आपको OnePlus 7 वाली इस फोन के साथ भी देखने को मिल जाएंगी। लेकिन भाई साहब मैं आपको बता दूं उन चीजों के बारे में जो कि इस फोन को OnePlus 7 Pro बनाती है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ इस फोन के साथ आपको एक फुली बेजल स्क्रीन देखने को मिलने वाली है, जो कि अगेन जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो एजेस की तरफ से कर्व्ड है, जो कि हाँ ऑफकोर्स काफी कुछ मिलता जुलता है सैमसंग की गैलेक्सी एस सीरीज से। लेकिन जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो इस फोन के साथ आपको कोई भी वाटर ड्रॉपलेट वाली नॉच या फिर कैमरा कटआउट या फिर कुछ भी नजर नहीं आ रहा डिस्प्ले में।
और भाई साहब यहाँ पे काफी सारे लीक्स, रेंडर्स और केस मेकर्स से हमें ये बात मालूम चलती है कि OnePlus 7 Pro के साथ आपको एक पॉपअप सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है, जो कि काफी कुछ सिमिलर होने वाला है ओप्पो के F11 Pro की तरह। और फिलहाल के लिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इस बात की कंफर्मेशन खुद कंपनी ने कर दी है कि नॉर्मल OnePlus डिवाइसेस से भाई साहब OnePlus 7 Pro की जो डिस्प्ले होने वाली है वो कॉस्ट करने वाली है तीन गुना। और ऐसा इसलिए शायद क्योंकि इस बात की काफी सारे लीक्स और रूमर्स निकल के आ रहे थे कि OnePlus 7 Pro के साथ आपको इस बार 90 हर्ट्ज की डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी और ऑफकोर्स इस वजह से ये फोन काफी ज्यादा स्मूथ हो जाएगा। लेकिन साथ ही साथ आपको बता देना चाहता हूँ, ऐसा भी हो सकता है कि इस फोन के साथ आपको इस बार क्वाड एचडी रेजोल्यूशन वाला ओलेड पैनल देखने को मिल जाए। और हाँ भैया, अगर ये सारी चीजें सच होती है तो इस बात में कोई शक नहीं है कि OnePlus 7 Pro काफी ज्यादा महंगा बिकने वाला है। खैर वैसे आपको एक और फीचर के बारे में बता देना चाहता हूँ जो कि आपको सिर्फ OnePlus 7 Pro के साथ देखने को मिलता है as compare to OnePlus 7, क्योंकि इस फोन के साथ आपको बता देना चाहता हूँ आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आपको मेन कैमरा देखने को मिल जाएगा 48 मेगापिक्सल का, जो कि ऑफकोर्स IMX586 ही होने वाला है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक वाइड एंगल लेंस के साथ साथ टेलीफोटो लेंस भी देखने को मिल सकता है, या फिर यहाँ पे आपको टेलीफोटो लेंस की जगह टाइम ऑफ फ्लाइट सेंसर देखने को मिल जाएगा। तो हाँ देखो, मुझे नहीं पता कि यहाँ पे आपको कौन सा लेंस देखने को मिलने वाला है, लेकिन यहाँ पे एक बात तो कंफर्म है, खासकर केस मेकर्स की वजह से, कि OnePlus 7 Pro के साथ आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल ही जाएगा। वेल हाँ दोस्तों, ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि ऑफकोर्स OnePlus 7 Pro को प्रो बनाती है। और हाँ भी इन दोनों ही फोन्स को लेके आपके क्या थॉट्स हैं, आपके क्या ओपिनियंस हैं, आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। और बाकी तो इस वीडियो के लिए इतना ही था। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो मेरे भाई एक लाइक छपकाओ, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब भी कर लो इस चैनल को। और हाँ, उस घंटे को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि उसके बगैर आपको ऐसी और काफी कमाल की वीडियोस की नोटिफिकेशंस नहीं मिल पाएंगी। और चलो फिर मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।